Good morning everyone, welcome back to my channel. काफ़ी लंबा टाइम हो गया था मैंने आपसे अपना प्रॉपर वाला मॉर्निंग रूटीन शेयर नहीं किया था, तो जस्ट अभी उठे हैं, थोड़ा लेट करके ही उठे हैं क्योंकि सिद्धार्थ के स्कूल खुले नहीं थे कि फिर बंद हो गए। तीन चार दिन बस चला उसका स्कूल जब तक एग्ज़ाम वगैरह हुए, तीन चार दिन नहीं कहूँगी, वन वीक के लिए। बट उसके बाद फिर यहाँ पे ना कांवरियों का काफ़ी रश रहता है, जिसकी वजह से जो जो बस रूट है उसमें काफ़ी प्रॉब्लम्स आती हैं। तो आधे बच्चे समय पे स्कूल नहीं पहुंच पाते हैं। जो आसपास हैं वो तो पहुंच सकते हैं, जैसे हम भी स्कूल से काफ़ी पास हैं तो हमें उतनी प्रॉब्लम नहीं है, हम जाके छोड़ सकते हैं बच्चों को। लेकिन ओवरऑल पूरे स्कूल को ऑनलाइन कर दिया जाता है इस टाइम में जब कांवड़ यात्रा होती है ना, तो हर बार ऐसा होता है हर साल, तो ऑनलाइन कर देते हैं। अब ऑनलाइन स्कूल का मतलब थोड़ा सा लेट लतीफ़ होता है, बच्चे भी आलस में ही रहते हैं। ऑनलाइन का क्या मतलब होता है आपको तो पता ही है, आधा छुट्टी ही समझिए, और हमारी भी आधी छुट्टी रहती है, आराम से हम लोग उठते हैं। तो साढ़े छः के आसपास मैं उठी हूँ। सिद्धार्थ तो अभी सोएगा एक डेढ़ घंटा, उसका स्कूल का टाइम आठ सवा आठ से स्टार्ट होता है। और उठते ही सबसे पहले मुझे पानी की बहुत प्यास लगती है सुबह सुबह, फ़र्स्ट चीज़ मुझे पानी चाहिए ही चाहिए। तो बेड के बगल में ही बॉटल भर के रात में रखी हुई थी, तो यहीं बैठ के पानी पी रही हूँ, अदरवाइज़ फिर किचन में जाके भर के लाती हूँ बॉटल और पानी पीती हूँ। ये रोज़ का मेरा रूटीन है। ठंडा पानी नहीं होता, ये नॉर्मल होता है, बट ये चाहिए रहता है। साथ ही मैंने अभी आपने देखा होगा मैंने ऑर्डर कर दी हैं कुछ चीज़ें जो मैंने रात को ही कार्ट में डाल करके रखी हुई थी। तो कुछ अगर सुबह ब्रेकफास्ट के लिए या लंच प्रिपरेशन के लिए कुछ चीज़ की कमी होती है तो मैं उसको रात में ही कार्ट में डाल के रख देती हूँ। और सुबह उठते ही वैसे भी कोई भी जो जैसे ब्लिंकिट जैसी डिलीवरी सर्विसेज हैं ये छः बजे ही ओपन हो जाती हैं, तो आप चाहो तो सवा छः तक भी सामान मंगा सकते हो। तो जो भी कार्ट में सामान था उसको कर दिया है मैंने ऑर्डर। और जो हमारा मिल्क है वो तो सब्सक्रिप्शन है तो वो डिलीवर हो ही जाता है मॉर्निंग में। बाकी का कुछ सामान जैसे ब्रेड और कुछ कुछ और चीज़ें हैं जो आगे ब्रेकफास्ट रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, उसमें मुझे ज़रूरत थी, वो मैंने मंगा ली। दस बारह मिनट के अंदर सामान घर पे भी आ गया। और साथ ही जो हमारा मिल्क है वो भी ले आई हूँ मैं बाहर से। और बस अब हमारा रूटीन शुरू होगा। आज हस्बैंड को ना टिफ़िन लेकर नहीं जाना था ऑफिस, तो मैंने सोचा कि चलो कोई बढ़िया वाली ब्रेकफास्ट रेसिपी बनाते हैं जिससे खा के पेट भी अच्छे से भर जाए। और क्योंकि लंच नहीं बनाना था तो मेरे हाथ में काफ़ी टाइम था। ऐसे क्या होता है, कुछ पोहा जैसा बना दिया अगर सिद्धार्थ को खाने का मन है, अदरवाइज़ जो हम लंच के लिए पराठा सब्ज़ी या कुछ बनाते हैं वही हम ब्रेकफास्ट में ले लेते हैं।
लेकिन आज मुझे टिफ़िन तो देना नहीं था तो सोचा कि चलो बढ़िया वाला ही ब्रेकफास्ट बनाएंगे। तो कल से ही पता था मुझे टिफ़िन आज नहीं देना है, तो उसी के हिसाब से मैंने प्रिपरेशन की और आज मैं ग्रिल्ड सैंडविच बनाने वाली हूँ। बहुत बढ़िया ये रेसिपी बन के तैयार हुई थी। तो ये एक तरीके से बहुत हेल्दी रेसिपी भी है। इसमें हम ढेर सारी वेजेस का भी इस्तेमाल कर रहे हैं और जितनी हेल्दी है उतनी ही टेस्टी है। तो इसके लिए चीज़ वगैरह कम था, कॉर्न नहीं था घर पे, तो वो भी मैंने मंगवा लिया है। सारी चीज़ों को मैं अच्छे से वॉश करके रखती हूँ साबुन से, कॉर्न को नहीं, मतलब बाकी की और चीज़ें उनको मैं साबुन से हमेशा वॉश करके रखती हूँ, जैसे मिल्क पैकेट्स हो गए या फिर कुछ ऐसा सामान जो एकदम पैक होता है, क्योंकि ये सामान इधर उधर कहीं कहीं पड़े रहते हैं तो डायरेक्ट फ्रिज में डालना मुझे हाइजीनिक नहीं लगता है, तो अच्छे से वॉश करके उनको रख दिया है मैंने। और चलिए आपके साथ शेयर करती हूँ मेरा ब्रांड न्यू किचन अप्लायंस जो कि है एक ग्रिलर। मेरे किचन में लगभग हर तरह की चीज़ें तो अब आ ही गई थी, लेकिन बस कमी थी तो एक बढ़िया से ग्रिलर की, जो कि आज पूरी हो गई है। और ये है मेरा new sandwich maker and griller जो कि क्रॉम्पटन ब्रांड का है। ये बहुत ही renowned and well trusted brand है विथ 80 ईयर एक्सपीरियंस। इसमें आपको किचन अप्लायंसेस के ना वाइड रेंज मिलती है, बहुत सारी चीज़ें like mixer grinder, air fryer, OTG etcetera, बहुत कुछ आप देख सकते हो। यहाँ पे आपने देखा होगा ये पैकेट बहुत ही नीटली एंड सेफली पैक होके आया था, जिसके अंदर कोई भी शिपमेंट में ब्रेकेज वगैरह के चांसेस नहीं होते हैं। जैसे ही आप इसको ओपन करते हैं आपको ये इंस्ट्रक्शन मैनुअल मिलता है और ये रिकमेंडेड है कि सबसे पहले किसी भी अप्लायंस का मैनुअल आप अच्छे से रीड कर लें, उसके बाद ही उसको इस्तेमाल करें, क्योंकि उसमें सब कुछ लिखा होता है कि फ़र्स्ट यूज़ आपको कैसे करना होता है। उसके बाद ये हमारा ग्रिलर जो कि काफ़ी डिसेंट साइज़ का है हमारी फैमिली के हिसाब से। मेरे जो किचन की थीम है ना अप्लायंसेस की, उसमें सिल्वर और ब्लैक के कॉम्बिनेशन है सारे, तो मेरे किचन के साथ ये बहुत अच्छे से मैच करता है दूसरे अप्लायंस के साथ में। ये है क्रॉम्पटन का MaxCrisp जो कि 2000 वाट का है और आपको टू ईयर की वारंटी के साथ मिलता है। इसके अंदर आप फोर रेगुलर साइज़ ब्रेड के सैंडविच एक साथ बना सकते हो। यहाँ पे आपको दो बटन्स मिलते हैं, एक में रेड लाइट है जो पावर बटन है और दूसरा जब आपका ग्रिलर रेडी हो जाता है तो उसके लिए रेडी बटन है। इसमें रेड एंड ग्रीन लाइट आती है। साथ ही ये दो नॉब्स हैं। फर्स्ट वाला जो इधर से आप देख रहे हैं लेफ़्ट से, ये है टेम्परेचर सेटिंग का, जिसमें आप minimum and maximum temperature set कर सकते हो जैसी आपको ब्राउनिंग चाहिए अपने खाने में। देन सेकंड जो नोब है उसमें आप ज़ीरो से थर्टी मिनट तक का टाइमर सेट कर सकते हो अपने खाने के हिसाब से। और इसमें जो बेस्ट पार्ट है वो है इसकी 180 डिग्री ओपनिंग। ग्रिलर के राइट साइड पे आपको पीछे की तरफ एक रेड स्विच टाइप का मिलता है, जिसे पुश करके आप इसको पूरा 180 डिग्री ओपन कर सकते हो और इसे आप एज अ ग्रिलर यूज़ कर सकते हो, जिस पे पनीर टिक्का, चिकन का कोई आइटम, फ़िश का कोई आइटम आप ग्रिल कर सकते हो और मज़े से इंजॉय कर सकते हो। तो ये barbecue grilling फीचर मुझे तो बहुत पसंद आया। घर में कभी पार्टी वगैरह हो, कोई barbecue पार्टी ऑर्गेनाइज़ करो तो उसमें बड़ा ही काम आएगा। आपको ये पुल आउट एलिवेशन स्टैंड भी मिलता है, जिसको इस तरीके से आप पुल आउट करके थोड़ा सा काउंटर टॉप से ऊपर कर सकते हो, जो और भी ज़्यादा कन्वीनियंट होता है यूज़ करने में। साथ ही इसका एक और फ़ायदा है, जब आप थोड़ा सा इसको एलिवेट कर देते हो आगे से तो जितना भी एक्सेस ऑयल ग्रीस होता है वो पीछे की तरफ से ये जो ड्रेनेज है इससे ड्रेन हो जाता है। और पता है इसमें एक और अच्छा सा फीचर क्या है, दोनों साइड ये जो ड्रेनेज है ये जाके कलेक्टर में आपके ऑयल को और एक्सेस ग्रीस को कलेक्ट करता है, जो कि रिमूवेबल है। इसे आप रिमूव करके और इसको वॉश करके दोबारा से यहाँ पे फिट कर सकते हो। तो ये बड़ा ही अच्छा है, जब भी आप इसमें चिकन या कोई नॉन वेज आइटम barbecue करते हो तो काफ़ी उसमें से एक्सेस ऑयल और ग्रीस और जो भी एक्सेस लिक्विड होता है वो निकलता है, तो वो यहाँ से बाहर आ जाएगा, जिसको आप कलेक्ट करके थ्रो कर सकते हो। और एक चीज़ और बहुत अच्छी है इसमें, इसका लॉक फीचर। तो जब भी आपको काम नहीं है ना इस ग्रिलर टोस्टर का, आप इसको लॉक कर दीजिए, जो कि साइड में बटन दिए हुए हैं उनसे लॉक करके आप इसको कहीं भी वर्टिकली भी प्लेस कर सकते हो। इसमें ये जो non-stick प्लेट्स यूज़ की गई हैं ये नॉन स्टिक होने के साथ साथ नॉन टॉक्सिक भी हैं। और साथ ही इसमें ये जो हैंडल है ये कूल टच हैंडल है, जो कि ग्रिलर आपका कितना भी गर्म हो ये गर्म नहीं होते हैं। तो अगर आपको भी चाहिए ये डिसेंट सा दिखने वाला griller, sandwich maker, barbecue griller, कितने सारे फंक्शन हैं इसमें और अच्छी क्वालिटी के साथ में बढ़िया चीज़ चाहिए तो आप इसको ख़रीद सकते हो। मुझे तो ये बहुत पसंद आया है। सारी जो डिटेल्स हैं वो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगी, आप चेकआउट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए रेसिपी की शुरुआत करते हैं जो हम इसमें बनाने वाले हैं। आज मैं बनाने वाली हूँ वेज Grilled sandwich चीज़ के साथ में। तो सबसे पहला स्टेप है हमारा कॉर्न को बॉईल करना। हमें बॉइल्ड कॉर्न्स चाहिए, तो इनको मैंने बिना नमक वमक कुछ डाले ऐसे ही चढ़ा दिया है। साथ ही यहाँ पे ढेर सारी वेजीज ली हैं। मैंने कहा था ना वीडियो के शुरू में बहुत ही हेल्दी रेसिपी रहेगी ये। तो प्याज, शिमला मिर्च, मटर, गाजर, थोड़ी सी धनिया के पत्ते, पनीर, थोड़ा सा जिंजर गार्लिक का पेस्ट और जितने भी मसाले हमें चाहिए वो भी मैंने निकाल के रख लिए हैं। एक ओपन पैन में आप थोड़ा सा तेल डाल करके जीरे का छौंका दीजिए। उसके बाद हमारे जो स्लाइस किए हुए प्याज हैं वो जाएंगे इसमें। बहुत ज़्यादा प्याज का कलर आपको चेंज नहीं करना है, जस्ट ट्वेंटी सेकेंड के लिए आप उसको सौते कीजिए। देन इसमें ऐड कर दीजिए ये गाजर। साथ ही धीरे धीरे करके हम एक एक सामान इसमें ऐड करते ही जाएंगे। ऐसा नहीं है कि एक सामान बहुत पका के फिर दूसरा ऐड करना है। तो मटर भी ऐड कर दिए हैं, ये फ्रोज़न मटर हैं तो जल्दी पक जाएंगे। उसके बाद हमने डाल दिया है इसमें शिमला मिर्च और इसके साथ हमारी कॉर्न भी हो गई थी बॉयल, तो वो भी मैंने इसमें ऐड किया है।
ये सारी सब्ज़ियाँ बहुत हल्की हल्की हमको कुक करनी है, हमें ये क्रंच के साथ चाहिए। और जब हम इनको ग्रिल करेंगे तो थोड़ा बहुत ये उसमें भी पकेंगी, तो बहुत ज़्यादा अभी हमें नहीं पकाना है। हाँ, ये है कि 50% तक आप इनको कुक कर लीजिए। तो यहाँ पे हल्का सा मैंने इनको फ्राई किया, फिर मैंने जिंजर गार्लिक का पेस्ट ऐड कर दिया है। वन टीस्पून इनफ है। देन डालेंगे हम इसके अंदर मसाले। रेड चिली पाउडर डाला है, थोड़ा सा धनिया का पाउडर डाला है और ये है एक मैजिक मसाला जो इसमें जान भर देगा, वो है पाव भाजी मसाला। दो छोटे चम्मच पाव भाजी मसाला मैंने ऐड किया है, ये ज़रूर डालना, ये एकदम मस्ट है। उसके बाद थोड़ा सा ब्लैक पेपर और अच्छी तरीके से मसालों को सब्ज़ी के साथ में मिला के आप भून लीजिए। और जैसा मैंने कहा हमें 50% तक इसको कुक करना है, तो थोड़ा सा नमक डाल के हम इसको ढक देंगे। अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो इसमें जो मसाले पड़े हुए हैं ना वो जलने लगेंगे, नीचे चिपकने लगेंगे। तो थोड़ा ढकने से इनका जो मॉइस्चर है सब्जियों का वो रिलीज़ होगा और उससे मसाला जलेगा नहीं। तो थोड़ा ढक के इसको पकाना है। आपने देखा होगा मैंने वन टीस्पून केचप इसमें ऐड किया है, वो सारी चीज़ों को एक साथ मिला देगा, एक बाइंडिंग के तौर पे काम करेगा। तो केचप एक चम्मच ज़रूर डालें इसमें। और ढक करके मैंने थोड़ा सा पका लिया है। अगर आपको मॉइस्चर ज़्यादा लग रहा है तो थोड़ा तेज़ फ्लेम पे इनको अच्छी तरीके से सौते कर लीजिए, जिससे कि ये मॉइस्चर उड़ जाएगा। लास्ट में हम इसमें धनिया के पत्ते और पनीर डाल करके इसको अच्छे से मिला लेंगे। स्टफिंग हमारी रेडी है, फटाफट असेंबल करते हैं सारी चीज़ों को। ये हमारा मसाला ऐसा है ना जिसमें आपको अपनी ब्रेड के ऊपर ना किसी भी तरीके की चटनी, मेयोनीज़ कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं है। ये अपने आप में बहुत फ्लेवरफुल है। तो डायरेक्ट मैंने इस पर ऐड कर दिया है ये स्टफिंग। और जो दूसरी साइड ब्रेड की है, दूसरा स्लाइस है, उस पर थोड़ा सा हम बटर लगाएंगे और बाहरी जो सतह होगी उस पर तो दोनों साइड हम बटर लगा के इसको सेकने वाले हैं। तो हल्का हल्का ऐसा बटर लगा देने से थोड़ा सा स्वाद बढ़ जाता है। बाकी ये भी ऑप्शनल है, अवॉइड करना चाहें तो कर सकते हैं। साथ ही इसमें ना एक चीज़ का स्लाइस लगाना बिल्कुल मत भूलिएगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और ये ना एकदम सब्जियों में एकदम घुल जाता है चीज़, तो बड़ा ही अमेजिंग लगता है। तो यहाँ पे हमारे जो स्लाइस हैं वो तैयार हो गए हैं। प्री हीट पे डालते हैं हम अपने ग्रिलर को। तो मैंने इसको फाइव मिनट्स के लिए प्री हीट पे डाला है, हालांकि थ्री टू फोर मिनट्स में ये रेडी हो गया था। और उसके बाद आप थोड़ा सा अप्लाई कीजिए दोनों साइड बटर और इसको प्लेस कर दीजिए ग्रिलर में। और ज़रूरी नहीं है बटर लगाना, क्योंकि आ, मैंने अभी शुरू में तो ऐसे बनाया था, लेकिन अब तक जब तक ये मैं वीडियो डाल रही हूँ मैं इसको कई बार यूज़ कर चुकी हूँ ना, तो मैंने बिना बटर बिना किसी ऑयल के भी इसमें सैंडविचेस बनाए हैं और एकदम परफेक्टली यमी क्रिस्पी और बहुत ही फ्लेवरफुल से बनते हैं। ऐसा ड्राई ड्राई सा कुछ नहीं लगता है। तो आप चाहो तो इसको बटर इस्तेमाल कर सकते हो, ना चाहो तो इसको छोड़ भी सकते हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। बहुत अच्छे सैंडविचेस बिना बटर के भी बन जाएंगे इसमें।
और मिनटों में ही ना ये सैंडविचेस बनके तैयार हो जाते हैं और ये जो ग्रिल का जो ऊपर ये आता है ना, ये देखने में बड़ा ही अच्छा लगता है। तो एक को तो मैंने पहले निकाल लिया था, एक को मैंने थोड़ा सा ज़्यादा और ब्राउनिंग देने के लिए थोड़ी देर उसमें और छो छोड़ दिया था कुछ सेकंड्स के लिए। और बस इसको इस तरीके से कट करेंगे और इसको सर्व कीजिए आप ग्रीन चटनी और थोड़े से केचप के साथ में, मेयो वगैरह के साथ खाना चाहें या फिर चीज़ क्रीम जो आती है उसके साथ भी आप इसको एंजॉय कर सकते हो। तो ये है हमारी आज की वेज चीज़ Grilled sandwich, बहुत अमेजिंग बनी थी, घर में सबको बहुत पसंद आई। ब्रेकफास्ट वगैरह करने के बाद हस्बैंड तो अपने ऑफिस के लिए निकल गए थे, सिद्धार्थ भी काफ़ी पहले ही उठ गया था, उसने भी ब्रश वगैरह कर लिया है। तो अभी मैंने उसके लिए भी यहाँ पे सैंडविच कर दिए हैं प्रिपेयर। उसे अपने सैंडविच थोड़े से एक्स्ट्रा क्रिस्पी चाहिए थे तो मैंने बना दिए हैं और ये भी बहुत पसंद आए। और फिर मेरा काम शुरू होता है घर के सुबह के काम ख़त्म करने का, जैसे कि कपड़े लगाना एक लॉट, जैसा कि मैं हमेशा सुबह लगाती हूँ, तो कपड़े भी मैंने लगा दिए हैं। साफ़ सफाई तो पूनम आके करती है तो वो मेरा काम नहीं होता है, बस उसके अलावा जो भी चीज़ें होती हैं वो सारी मैं अभी निपटाती हूँ। और मेरा डिश वॉशर का ये जो डिटर्जेंट है ये ख़त्म हो गया था, इसको मंगाया मैंने अभी सुबह सुबह जो मैंने ऑर्डर किया था उसमें ये था कार्ट में। तो कल के बर्तन जो मैंने कल रात सारे सेट किए थे ये मैं धो नहीं पाई थी, डिटर्जेंट ख़त्म था तो इसको मैंने मंगा लिया। और थोड़े बहुत जो जगह बची हुई है डिश वॉशर के अंदर उसमें मैं जो बाकी के अभी के बर्तन हैं वो थोड़े लगा करके इसको चलाऊँगी और जो बर्तन बचे हैं उन सबको हाथ से धो के पूरा किचन अच्छे से क्लीन कर दूँगी। हालांकि बहुत ज़्यादा आज कुकिंग नहीं हुई है, सिर्फ मैंने बनाए हैं सैंडविचेस, तो बहुत ज़्यादा मेस था नहीं किचन में, बट फिर भी काफ़ी कुछ इकट्ठा हो जाता है। सब कुछ क्लीन करके किचन में एकदम नीट एंड क्लीन करूँगी और फिर आगे के काम में लगूँगी।
वैसे जो मेरा ये लिक्विड है ना, इसी से मैं ये जो भी मेरे काउंटर टॉप पे सामान होता है ना, जैसे ये कांच की तेल की बॉटलें हैं, इनको भी मैं इसी से मांज लेती हूँ। लेकिन आज की जो बॉटल्स थी उसमें बड़ा चीटा चीटा सा, इनको शायद मैंने आटे वाले हाथों और उनसे छू दिया था, तो बड़ा चीटा सा लगा हुआ था, देखा मैंने, तो फिर इनको ऐसे वॉश कर लेते हैं। कमेंट आ रहे थे कुछ कि आप ये बॉटल्स कैसे वॉश करते हो, तो बाहरी सतह तो ऐसे ही धुल जाती है, तेल होता है तब भी मैं धो देती हूँ ऊपर से, या कई बार पोंछ देती हूँ जो लिक्विड है मेरा, उससे अच्छे से क्लीन हो जाता है। और अंदर भी बहुत अच्छे से क्लीन कर सकते हो आप। मेरे पास पतली वाली ब्रश है जो उसके अंदर चली जाती है, तो बड़े अच्छे से क्लीनिंग हो जाती है। और उसके बाद फिर मैंने नहा लिया था। वैसे तो मुझे बेडशीट चेंज करनी थी बट नहीं कर पाई, क्योंकि यहाँ पे बैठ के सिद्धार्थ बाबू अपनी कर रहे थे क्लास और उसकी क्लास रनिंग में थी, तो मैंने कहा टाइम क्यों मैं इतनी देर अपना गड़बड़ करूँ, मैं जाके नहा ही आती हूँ। तो नहाना वगैरह हो गया, उसके बाद उसकी क्लास भी तब तक ख़त्म हो गई थी। तो फिर मैंने कहा अब तुम कहीं और जाके बैठ के अपनी क्लास करो, मैं फटाफट बेडशीट चेंज कर देती हूँ। हर दो तीन दिन पे ना एकदम मन भर जाता है मेरा। और ये जो मौसम है ना बारिश का, इसमें हर चीज़ छूने से चिपचिपी सी लगती है, चाहे आप चल रहे हो फर्श पे, कितना ही डेली आप क्लीनिंग करो, कुछ करो, चिप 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 हर जगह होता रहता है। यही एक वर्स बात है मानसून सीजन की कि थोड़ा सा घिन घिन सा हर जगह <laughs> लगता रहता है, हर चीज़ लगता है एकदम ड्राई हो, लेकिन हर कपड़ा, हर सरफेस चिपचिपा और सर्दी वाला सा, इवन कपड़ों में भी वो ठंडक सी, सर्दी जैसा सिलसिलापन जो होता है ना, वो अच्छा नहीं लगता है। तो बेडशीट भी और जल्दी जल्दी मैं चेंज करती हूँ। तो हमारी ये बेडशीट अच्छे से बिछ गई है, बहुत ही नीट क्लीन साफ़ सुथरा सा फील हो रहा था इसको चेंज करने के बाद, और घर पूरा अच्छे से हो गया है हमारा क्लीन। और हमारे सिद्धार्थ बाबू भी नहा के आ गए थे जल्दी से, तो वो अपना बैठ करके लोशन वोशन लगा रहा है। तो पूरा घर अच्छे से झाड़ू पोछा हो चुका है इस बीच में, और सब कुछ एकदम अच्छे से क्लीन है। अब बस लंच बनाना है। जब तक क्लीनिंग वगैरह और नहाना धोना किया तब तक हमारे बर्तन भी धुल के रेडी हो गए हैं, कपड़े भी हो गए थे, उनको धुल धुलने कह रही हूँ, <laughs> सूखने के लिए भी डाल दिया है बाहर। हालांकि बहुत अनसेफ है बाहर डालना, पता ही नहीं लगता कब बादल बादल लग जाते हैं, कब बारिश शुरू हो जाती है, कब बीच में धूप निकल आती है, कुछ समझ नहीं आता। आजकल का मौसम ना बहुत फ्लक्चुएटिंग है, एकदम अनप्रिडिक्टेबल है। तो चलिए अब लंच की तैयारी करते हैं। एक्चुअल में आप इसको एज अ ब्रेकफास्ट रेसिपी भी बना सकते हो। पराठा है तो ब्रेकफास्ट में ही सबसे ज़्यादा अच्छा रहता है, बट ये बहुत ही पौष्टिक, बहुत ही न्यूट्रिशियस और बहुत ही टेस्टी पराठा रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो मैंने जो सोया चंक्स होते हैं उनको नमक डाल करके बॉईल होने चढ़ा दिया है। दूसरी तरफ मैंने आटा लगाने भी रख दिया है, जिसमें एक चम्मच घी, नमक और आटा, तीन चीज़ें ली हैं। तो इनको आपको कर लेना है, अच्छे से गूँथ लेना है। आटा आपको याद रखना है बहुत ही मुलायम लचीला एकदम आटा, जैसे हम रोटी का आटा लगाते हैं उससे भी सॉफ्ट हमको आटा चाहिए, क्योंकि हम स्टफिंग में सोया भरने वाले हैं और सोया में आप जानते हैं ना एक रूखापन होता है, उतनी अच्छी बाइंडिंग नहीं बनती है उसकी। हालांकि बिल्कुल बेलने में प्रॉब्लम नहीं होती है, बट प्रॉब्लम तब नहीं होगी जब आप थोड़ा सा गीला लचीला आटा रखोगे। अगर आप एकदम सूखा सूखा पराठे जैसा आटा बनाओगे ना, थोड़ा टाइट, तो फिर दिक्कत होगी। यहाँ पे हमने क्या किया, यहाँ पे पैन में ना तेल ले लिया है मैंने और इसमें थोड़ा सरसों का तेल मैंने ऐड करके दो प्याज लिए थे उनको चॉप कर लिया था, रफली चॉप किया है वो ऐड कर दिया। हल्का सा उसको एक से डेढ़ मिनट मैंने भूना, फिर उसमें मसाले डाल दिए जिसमें red chilli powder, turmeric powder, coriander powder है और साथ ही यहाँ पे हम गरम मसाला भी ऐड कर रहे हैं एक छोटा चम्मच, और थोड़ा सा चाट मसाला हम डालेंगे, लगभग half teaspoon, three four teaspoon तक आपको इसमें चाट मसाला भी ऐड करना है। इसको हल्का सा भून लीजिए। जो सोया मैंने उबाली थी उसको ठंडा करके और उसको अच्छे से निचोड़ करके मैंने चॉपर में कर लिया है चॉप। अगर चॉपर नहीं है तो आप मिक्सी में डाल दो इसको, एक मतलब दो तीन पल्स में ही ये बहुत अच्छे से चॉप हो जाता है। तो ये मेरा थोड़ा मोटा मोटा है, मिक्सी में इससे भी थोड़ा फाइन हो जाता है, बट वो अच्छा है, उससे और अच्छा आप पराठा बना पाओगे, बढ़िया तरीके से पूरा बढ़िया से स्प्रेड हो जाएगा। फिर इसमें थोड़ा नमक भी आप डाल दो और बस, और कुछ डालना नहीं है। आप चाहो तो इसमें और वेजेस लाइक कैरेट है वो सब ऐड कर सकते हो, कैप्सिकम भी ऐड कर सकते हो, बट ये सिंपल सिर्फ प्याज के साथ में ना बड़ा ही अच्छा लगता है। और आटा हमारा लग के तैयार है। यहाँ पे आप देख सकते हो कितना लचीला एकदम सॉफ्ट आटा था, बिल्कुल ऐसा ही हमको चाहिए। अभी हम थोड़ा एक बड़ा सा पेड़ा लेंगे आटे का, थोड़ा सा परथन लगा के इसको बाउल का शेप देंगे कटोरी का। अंदर ये फिलिंग, ढेर सारी फिलिंग भर भर के आपको डालनी है। पराठा फटने की चिंता मत कीजिएगा, कुछ ऐसा डैमेज नहीं होता है कि आप ना बेल पाओगे ना सेक पाओगे, कुछ नहीं, हल्का फुल्का फटता है, बहुत आराम से ये तवे पे सिक जाता है, कोई दिक्कत नहीं होती। तो इसको बस ऐसे लॉक करके और बेल लीजिए थोड़ा हल्के हाथों से, और घी लगा के दोनों तरफ से बढ़िया करारा करारा सेक लीजिए। ये पराठे की कोई तुलना नहीं है, इतना ये क्रिस्पी फ्लेकी बनता है। और इसको आप ऐसे अचार के साथ में, बटर के साथ में, चाय के साथ में कैसे भी इंजॉय करो, आपको बहुत पसंद आएगा।
सोया जो है हाई प्रोटीन एक इंग्रेडिएंट है जिसे हम अपनी कुकिंग में थोड़ा थोड़ा यूज़ अगर करते रहते हैं ना तो प्रोटीन का इंटेक हमारा बहुत अच्छा रहता है। कभी सब्ज़ी में डाल दीजिए, कभी चावल में डाल दीजिए, कभी उसकी ही सब्ज़ी बना लो, कभी इसके मोमोज़ बना लो, स्वाद का स्वाद और सेहत की सेहत। तो इस तरीके से आप इसके पराठे भी बना सकते हैं। इसको मैंने बटर और अचार, खट्टे मीठे अचार के साथ इंजॉय किया था। इसके साथ और कुछ नहीं बनाया था मैंने, बड़े ही यम बने थे। तो ट्राई कीजिएगा आज की दोनों ही रेसिपीज़ टेस्टी भी हैं और हेल्दी भी हैं। तो दोनों को ट्राई करके बताइएगा आपको कौन सी अच्छी लगी और कितनी अच्छी लगी और आपके फैमिली को कैसी लगी। चलिए फ़िलहाल ये वीडियो में कुछ भी अगर पसंद आया हो तो लाइक दिए बिना बिल्कुल मत जाइएगा। मैं मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching, take care, bye bye.